Hello everyone, welcome back to the channel Success Stories. Let's talk about Saira Sattani and Ayub Sheikh fight. Saira Sattani और ayub sheikh की फ़ाइट को लगभग लगभग ये फ़ाइट जो है वो दिसंबर से स्टार्ट हुई थी और अभी जुलाई चल रहा है तो छः महीने से भी ज़्यादा इस फ़ाइट को हो चुका है और इस फ़ाइट के चलते बहुत सारी चीज़ें हैं जो सोशल मीडिया पर आई गई। ये फ़ाइट जो है पंद्रह लाख से स्टार्ट हुई थी, लेकिन जब ये फ़ाइट आगे आगे चली तो वहाँ पे बहुत सारी बातें हुई। तो ये फ़ाइट है इन दिनों में थोड़ा सा कम हो गई है, लेकिन जो फ़ाइट ख़त्म अभी तक नहीं हुई है, यानी कि जो फ़ाइट का मेन रीज़न था वो तो साइड में होके किसी और ही बात के लिए फ़ाइट हो रही है, लेकिन अभी तक दोनों पार्टी सुलह नहीं करना चाहती, यानी कि सब लोग ये राह देख रहे हैं कि saira sattani और ayub sheikh कुछ डिसीज़न ले, या तो वो अलग हो जाए या फिर एक हो जाए, लेकिन दोनों ही बातों पर दोनों ही पक्ष बात करने को तैयार नहीं हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि saira sattani और ayub sheikh की फ़ाइट जो है वो पंद्रह लाख रुपए को लेकर बाहर आई थी, लेकिन एक्चुअल में फ़ाइट का जो रीज़न है वो पंद्रह लाख रुपए नहीं था। फ़ाइट का रीज़न कुछ पर्सनल था जो कि मैंने अपनी वीडियोस में शेयर किया है, तो आप वो जाके वीडियो देख लेना। पंद्रह लाख का भी बीच में मैटर उठा था और उसके बाद saira sattani के कैरेक्टर के ऊपर, ayub sheikh की तीसरी शादी करने के ऊपर और भी बहुत सारा सना इमरान के साथ ayub sheikh की फ़ाइट, बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर आई। लेकिन जो उनके व्यूअर्स और उनके सब्सक्राइबर चाहते थे कि वो दोनों एक हो जाए या फिर दोनों अलग हो जाए ऑफिशियल तरीके से, वैसा कुछ भी नहीं अभी तक हुआ। तो यहाँ आज की वीडियो में मैं शेयर करूँगी कि आखिर दोनों एक क्यों नहीं हो, हो, हो रहे और उनके बीच सुलह क्यों नहीं हो पा रही है, ऐसा क्या रीज़न है कि वो लोग एक नहीं हो पा रहे हैं। तो यहाँ पे जो देखो, मैं एक आपके सामने एक पिक्चर रखूँगी, आप उसके हिसाब से देख लेना कि सबसे पहले है जो फ़ाइट क्यों हुई थी। फ़ाइट हुई थी, कुछ चीज़ें थी ayub sheikh को जो saira sattani की पसंद नहीं आती थी और कुछ चीज़ें थी saira sattani को भी ayub sheikh की पसंद नहीं आती थी, जिसमें एक जो रीज़न है कि saira sattani को ये पसंद नहीं आता था कि ayub sheikh का कुछ पैसों को लेकर आगे की प्लानिंग नहीं रहती थी। तो saira sattani चाहती थी कि वो अपने पैसों की अच्छे से प्लानिंग करे, उनका एक अच्छा फ्यूचर हो, ये सब चीज़ें उनके साथ उन्होंने अपनी वीडियोस में बताया है। वहीं पर ayub sheikh चाहते थे कि saira sattani ऐसी औरतों के साथ उठना बैठना छोड़ दें जो कि सोशल, जो कि अभी आप समझ सकते हो कि saira sattani खुद ही अपनी वीडियोस में बोलती थी कि उनका ऐसी औरतों के साथ उठना बैठना था जो धंधे में थी।
तो ayub sheikh चाहते थे कि वो ऐसा, ऐसी वीडियोस मतलब ऐसी औरतों के साथ ना बैठें। अब एक और जो चीज़ें थी वो ये थी कि saira sattani सॉरी ayub sheikh चाहते थे कि जो उनको एक बात बुरी लगती थी कि saira sattani हमेशा अपने जो पहले हस्बैंड कासिम सत्तानी उनका नाम उनके सामने लेती थी, जिसकी वजह से ayub sheikh को ये बातें पसंद नहीं आती थी और ayub sheikh ये भी चाहते थे कि वो अपना सरनेम चेंज करें। तो फ़ाइट का रीज़न यही था। उसी बीच उन्होंने का कुछ पंद्रह लाख का भी मामला सामने आया, जिसकी वजह से दोनों का अलगाव हो गया। ठीक है, अब बातें जो मेन उनकी जो अभी उनको एक साथ आने से रोकती है, एक तो है ईगो। मैं देखती हूँ कि दोनों के ही अंदर ईगो बहुत है, दोनों ही झुकना नहीं चाहते हैं, दोनों ही चाहते हैं कि पहले वो माफ़ी मांगे, दूसरा माफ़ी मांगे, तब जाके वो माफ़ करेंगे। लेकिन मैंने उनके रिलेशनशिप में एक सबसे मेन चीज़ देखा है, वो ईगो है। और हस्बैंड वाइफ के रिश्ते में दरार तभी आती है जब दोनों के अंदर ईगो भर भर के भरा होता है। सबसे पहले तो यहाँ पे मैं एक बात बताना चाहती हूँ, ये कोई हेट वीडियो नहीं है, ये एक जो बहुत सारे व्यूअर्स जानना चाहते थे कि उनकी सुलह क्यों नहीं हो रही है, क्या ऐसा रीज़न है जो इकट्ठे नहीं हो पा रहे। तो उनकी सुलह इसलिए नहीं हो पा रही है कि दोनों ही झुकने को तैयार नहीं हैं, यानी कि उन दोनों का ईगो का जो लेवल है वो इतना बड़ा हुआ है कि उनको अपने रिश्ते को बचाने की बजाय वो अपने अपने ईगो में खड़े हैं दोनों, इसलिए कोई भी माफ़ी नहीं मांगना चाहता है और कोई भी झुकना नहीं चाहता है। ठीक है, दूसरा है जो उनके रिश्ते को एक नहीं हो, होने दे रहे हैं, वो है कुछ लोग हैं जो कंटिन्यू ayub sheikh और saira sattani के साथ जुड़े हुए हैं और जो नहीं चाहते हैं कि वो एक हो। लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि अगर आप दोनों का मन है एक होने का तो कोई भी आपके कान को भर नहीं सकता है, कोई भी आपको अलग नहीं कर सकता है। अगर आप चाहते हो कि आप दोनों को अलग रहना है तो ये बातें मैं ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ। saira sattani ने अपनी वीडियो में बोला है कि जो ayub sheikh है वो उनके दुश्मनों के साथ बैठ बैठ के बातें करती है, बातें करते हैं, प्लानिंग बनाते हैं, उन, और उनके कान भरे जाते हैं। वहीं पे ayub sheikh भी ये कहते हैं कि जो saira sattani है वो उनके जो ayub sheikh के दुश्मन है सूरत में, उनके साथ वो रिश्ता रखती है, यानी कि उनको अपना बेटा बना के उनके साथ बैठती है, आगे फ्यूचर की प्लानिंग करती है, बिजनेस करती है। तो दोनों ही चाह को ऐसा लगता है कि उनकी वजह से उनके रिलेशनशिप ख़राब हो रही है। आपका इस बारे में क्या कहना है आप ज़रूर बताना। ठीक है, तीसरा जो रीज़न है वो ये है कि saira sattani जो ayub sheikh चाहते हैं कि वो अपना सरनेम चेंज कर आ, करे, यानी कि सायरा ayub sheikh बने, तो saira sattani ऐसा करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है, जिसकी वजह से भी वो एक नहीं हो पा रहे हैं।
अब आपका इस बारे में क्या कहना है? मुझे तो ऐसा लगता है कि जब भी अभी वो उनके निकाह में है तो उनकी बात उनको ज़्यादा माननी चाहिए और उनकी पहचान को ही लेके उनको आगे बढ़ना चाहिए, चाहे इसमें अच्छी हो, बुरी हो। जब आपने निकाह का फ़ैसला लिया था तो आपको ये बातें भी सोचनी चाहिए थी कि ऐसी भी कुछ प्रॉब्लम आ सकती है और जब अब आई है तो आपको उसके ऊपर मतलब सोचना चाहिए। तो हाँ ये सब थोड़े से रीज़न हैं जिसकी वजह से आ, वो लोग एक नहीं हो पा रहे हैं और उनके सुलह नहीं हो पा रही है। दूसरा है कि एक और चीज़ है जिसकी वजह से वो एक नहीं हो पा रहे हैं कि दोनों ही मिलने के लिए तैयार नहीं हैं। दोनों अपनी अपनी वीडियोस में बोलते ज़रूर है कि इधर आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, हम मिलेंगे, लेकिन जब saira sattani बुलाती है तो वहाँ पे ayub sheikh नहीं आते हैं और फिर जब वो आते हैं तो वो मिलते नहीं हैं, या फिर जब ayub sheikh बुलाते हैं तो saira sattani वहाँ जाते नहीं हैं, या फिर जाते हैं तो वो मिलते नहीं हैं। यानी कि ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो रही है कि वो दोनों एक दूसरे को फेस करना ही नहीं चाहते हैं। जब तक वो एक दूसरे को फेस नहीं करेंगे तब तक उनके बीच की मिसअंडरस्टैंडिंग दूर नहीं होगी। जब तक वो एक दूसरे से बात नहीं करेगी, चीज़ें सुलझेगी नहीं। तो मेरे ख्याल से तो एक ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि दोनों एक दूसरे से मिलना नहीं चाहते हैं। हाँ, सोशल मीडिया पर बताते ज़रूर है कि आ, कि उनका वो एक दूसरे से मतलब यहाँ पे आ जाओ हम मिलेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। छः महीने से चीज़ें वहीं की वहीं हैं। और एक और जो रीज़न है वो मे बी पंद्रह लाख भी हो सकता है, क्योंकि अगर वो दोनों एक हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं से उन दोनों को ही वो अमाउंट पे करना पड़ सकता है। ये चीज़ें मैं अपने और से बता रही हूँ, ऐसा उन्होंने कुछ भी सोशल मीडिया पर अभी तक बोला नहीं है। हालांकि उन पंद्रह लाख को लेकर ayub sheikh ने सोशल मीडिया पर क्लेम किया है कि वो सब चीज़ें, वो सारा पैसा वो खुद ही पे करेंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो दोनों एक हो जाते हैं, यानी कि ayub sheikh और saira sattani एक हो जाते हैं, तो उनको वो पैसा मिल बांट के देना पड़ेगा। लेकिन अभी तो वो पैसा सिर्फ ayub sheikh के सर पे पड़ा हुआ है। तो ये भी एक बात हो सकती है कि saira sattani उनसे ना मिलना चाहती हो कि कहीं उनके ऊपर पैसे की बात ना आ जाए।
एक और जो चीज़ है वो ये है कि मे बी वो दोनों एक साथ होना ही नहीं चाहते हो। उनकी अभी जैसे एक होता है कि हस्बैंड वाइफ की अगर इच्छा होती है कि उनको एक साथ रहना है तो वो बहुत सारे गिले शिकवों को मिटाते हैं, कोशिश करते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर करने की कोशिश करते हैं, मिलने की कोशिश करते हैं, कुछ चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ने की और कोशिश करते हैं सुधरने की, जो चीज़ें सामने वाले को पसंद नहीं उन चीज़ों को छोड़ने की। तो एक जो रीज़न मुझे ये लगता है कि वो एक साथ क्यों नहीं आना चाहते, वो ये भी है कि उन दोनों ने मन बना लिया हो कि अभी हमें एक साथ नहीं रहना है, अभी उन दोनों को अलग ही रहना है। ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि उन दोनों का मन अभी एक साथ रहने से हट गया हो या फिर वो एक दूसरे से ऊब गए हो, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है।
और एक और जो रीज़न है वो मुझे ऐसे भी लगता है कि उन दोनों को ऐसे लग रहा हो कि वो एक दूसरे के बिना ज़िंदगी काट सकते हैं। यानी कि जैसे होता है ना कि अभी जब हमें एक दूसरे की याद आती है तो हम कोशिश करते हैं बात करने की, कांटेक्ट करने की, लेकिन जब एक दूसरे की याद ही ना आए, एक दूसरे से ए, हम चाहते ही नहीं है मिलने के लिए, तो वहाँ पे एक चीज़ ये भी हो सकती है कि उन लोगों को रियलाइज़ ही नहीं हो रहा होगा अभी कि वो एक दूसरे के बिना रह सकते हैं या आगे चल के उनको ये प्रॉब्लम आ सकती है कि उनको एक दूसरे की याद आए। क्योंकि अभी दोनों काम पे बिज़ी है, दोनों एक तो अपने Saira sattani तो अपने बच्चों के साथ काफ़ी बिज़ी रहती है तो और उनके बच्चे भी उनके साथ हमेशा खड़े रहते हैं, तो उनको अभी शायद ayub sheikh की कमी महसूस नहीं हो रही है और अभी ayub sheikh भी अपने काम के सिलसिले में काफ़ी बिज़ी रहते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, तो शायद उनको ये चीज़ अभी एहसास नहीं हो रहा होगा। लेकिन जब कभी वो अकेले पड़ेंगे या फिर saira sattani के बच्चों की भी शादी हो जाएगी, वो सेटल्ड हो जाएंगे, तो मे बी वहाँ पे उनको रियलाइज़ हो कि उनको एक दूसरे का साथ चाहिए, एक दूसरे के साथ रहना है, लेकिन अभी उनको ये चीज़ रियलाइज़ ना हो रही हो तो इसलिए भी वो सुलह ना कर रहे हो। और एक जो चीज़ उठी थी बीच में कि क्या उनकी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है, जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, उनकी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज नहीं थी, उनकी एक अच्छी एक खासी मैरिज थी जो, और वो तो जो ayub sheikh ने है वैसे ही गुस्से में बोल दिया था, उन्होंने अपनी वीडियोस में बताया है ये कोई कॉन्ट्रैक्ट मैरिज नहीं थी, ये पूरी अच्छी खासी मैरिज की थी उन्होंने, लाइफ टाइम एक दूसरे का साथ निभाने की कस्में खाई थी, तो ऐसा भी कुछ नहीं कि उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया है तो इसलिए वो भी साथ में नहीं आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको क्या लगता है कि उन दोनों को क्या साथ में आना चाहिए या नहीं, तो आप कमेंट कर सकते हैं। और जो मैंने रीज़न्स रखे हैं क्या वो वैलिड है, क्या वो एग्जिस्ट करते हैं, तो आप ये सब चीज़ें मुझे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।